मुंबई के सांताक्रूज के एसएनडीटी ग्राउंड में चल रहे सन टू ह्यूमन का नए दृष्टिकोण वाले शिविर का ऐतिहासिक आयोजन बड़े ही सादगी के साथ चल रहा है, जिसमें प्रवचन नहीं, प्रयोग है कि पूज्य परम आलय जी महाराज के प्रयोग को खूब बल मिल रहा है और भारी संख्या में साधक पहुंचकर महाज्ञान योग शिविर का लाभ ले रहे हैं। इस दौरान परम आलय जी ने कहा कि यह शरीर किसी भी पैथी के लिए नहीं मिला है, एलोपैथी हो, चाहे होम्योपैथी हो, चाहे आयुर्वेद हो, चाहे कोई अन्य पैथी, लेकिन शरीर के प्रति समझ नहीं होने से बीमारियाँ घर कर लेती है, इसलिए इन पैथियों का सहारा लेना पड़ता है, जबकि यह शरीर आनंद के लिए मिला है और उस आनंद से परम आनंद तक पहुंचना है, उसे समझने के लिए ही यह शरीर मिला है। तो ही आपको बता दें कि सन टू ह्यूमन के नए दृष्टिकोण वाले शिविर में मिशन के प्रणेता परम आलय के ओजस्वी विचार से लोग तेजी से जुड़ रहे हैं और उनके कार्यों की खूब तारीफ भी कर रहे हैं। तीन जनवरी से आठ जनवरी तक सुबह के दो घंटे चले इस शिविर में करीब 1500 साधक भाग लेकर अपने जीवन को रूपांतरित करने का कदम बढ़ा रहे हैं। तो इस शिविर के आयोजन को सफल बनाने में प्रमुख रूप से शामिल लोगों में सुरेश जैन, प्रकाश कानूगो, सज्जन कवाड़, हरेश पारख, शांतिलाल कवाड़, कन्हैयालाल खंडेलवाल, रवि किरण, वर्षा वेद, प्रवीण प्रजापति, भारती महाजन, मनीष जय जिनेन्द्र, शांतिलाल जैन, किरण जैन, श्रीचंद मिगलानी, नरेंद्र पनानी, संजीव खंडेलवाल, राजेंद्र मेहता, रोशन जैन, अंजना देसाई के साथ साथ देश के तमाम जगहों से आए 20 लोगों की प्रमुख भूमिका रही, जिन्होंने लोगों को जागृत करके इस महाशिविर का लाभ लेने के लिए लोगों को आमंत्रित किया। तो ही सन टू ह्यूमन के कन्हैया लाल खंडेलवाल ने बताया कि यह निःशुल्क शिविर रविवार तक चलेगा। भाग लेने वाले सभी साधकों को एक लाइन नाश्ता भी दिया जा रहा है। तो ये आपको बता दें कि इसके पहले बोरीवली में बीते दिनों छह दिवसीय इस महाशिविर का आयोजन हो चुका है, जिसमें करीब ढाई हजार साधकों ने भाग लिया था। इस दौरान पूज्य परम आलय जी समेत शिविर में भाग लेने वाले साधकों ने Khabar India के संपादक रितेश पाठक से खास बातचीत की। इस पर देखिए Khabar India की ये खास कवरेज। इस वक्त मैं मुंबई के सांताक्रूज के एसएनडीटी ग्राउंड में हूँ। मैं आपको बता दूँ कि जहाँ पर एक स्लोगन दिया गया है कि एक नया दृष्टिकोण का आगाज हुआ है। यहाँ पे एक प्रवचन नहीं, एक दृष्टि प्रयोग है। इसी कड़ी को सार्थक करने वाले परम पूज्य आलय जी महाराज के तमाम साधक हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हम आपसे जानना चाहेंगे, आ, आपके जैसे कि स्लोगन है मैं कौन हूँ, नया दृष्टिकोण वाला जो शिविर आपने अटेंड किया है, एक साधक के रूप में परम पूज्य आलय जी गुरुदेव जी को आप किस रूप में लेते हैं?
लाइफ में मिल में आज मेरा चौथा दिन है। मैं दिनेश लखानी हूँ, डायमंड इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ। आज मेरा चौथा दिन था।
अभी चार दिन में मेरा अनुभव आपको शेयर करूँ तो अभी तक मैंने मेरे जीवन को समझा ही नहीं था, और मैं आज चार दिन के बाद ऐसा नहीं बोलना चाहता हूँ कि चार दिन में मैं पूरा समझ गया, लेकिन जो समझने का नज़रिया था, जो सोच था, वो पूरा अभी तक गलत था। तो मेरे को ऐसा पर्सनली ऐसा फील मैं कर रहा हूँ कि मैं गलत रास्ते पे अभी तक जा रहा था। जो आदमी को पूरी लाइफ का अपने के बारे में समझ नहीं है कि कैसा लाइफ जीना चाहिए, और ये चार दिन में मैं बहुत कुछ सीखा हूँ, तो मेरे को ऐसा कॉन्फिडेंस है कि इसके आगे और मैं मेरा लाइफ कैसे बेटर कर पाऊँ, वो हंड्रेड परसेंट इधर से मेरे को सीखने को मिलेगा।
परम पूज्य आलय जी महाराज जी के बारे में हम जानना चाहेंगे, इनका जो तीन सूत्रधार है जीवन का वो कौन कौन सा है?
उसका जो भी सूत्र है, इतना तो मैं नहीं वो जुड़ चुका हूँ, मैं चार दिन से जुड़ा हूँ तो, लेकिन लाइफ में मेरा ये चार दिन का अनुभव की बात करूँ तो जो मैं लाइफ में अभी तक जो समझता था उससे लाइफ बहुत अलग है। तो एक मैं आपको छोटा सा एक एग्जांपल शेयर करना चाहता हूँ कि कोई भी कार ली है आपकी और कार का फीचर्स ही नहीं जाना है और आप कार यूज़, तो फिर कुछ भी एक्सीडेंट या अनकंफर्टेबल जो फील होता है वो आपका नॉलेज या आपने समझ नहीं है इसके लिए हो रहा है। ऐसे ही लाइफ में मैं लाइफ के ऊपर ऐसे ही बात करूँगा कि लाइफ को कैसे उसको रियल में उसका टेक केयर करना चाहिए, कौन से कौन सा फूड खाना चाहिए, कभी क्या करना चाहिए, कभी व्यायाम करना चाहिए, कभी सोना चाहिए। अभी राइट का अभी राइट मार्गदर्शन मिलेगा, इसलिए लाइफ रियल में अभी जीने की मज़ा आएगी, ऐसा मैं फील कर रहा हूँ।
राइट फूड और स्लीप, हम आपसे जानना चाहेंगे सर, आपका शुभ नाम?
मेरा नाम मोहन है, मैं सूरत से हूँ और मैं कम से कम एक साल से जुड़ा हूँ सन टू ह्यूमन से। मतलब एक साल में मेरे को इतना मैंने गहरा मतलब जाना कि मानव लाइफ जीने के लिए जो कोई अच्छी चीज़ मैंने दुनिया में देखी है तो पहली बार ये देखी है। मैं एक साल से बहुत बहुत लोगों को वहाँ लेके गया और इतना मैंने सोचा, समझा, जाना तो इतनी इतनी समय में मेरे को पता चला कि दुनिया में क्या है। ये परमालय जी से मैंने जाना। पूज्य परमालय जी वहाँ इंदौर में सेजवानी धाम में हमको वहाँ बुला के एक साल में चार बार बुला के नवरात्रि करवाते हैं और हमको ये फील होता है कि बस बॉडी अच्छी बनने के लिए अच्छा मन बनता है, अपना विचार अच्छा बनता है, यही फील है।
हमारे साथ एक भाई साहब जुड़ रहे हैं। भाई साहब का नाम जानना चाहेंगे। परम पूज्य आलय जी महाराज जी के जब आप यहाँ पे साधक रूप में आए हैं, आपके जीवन में कितना चेंजिंग लगा इस शिविर में?
मेरा नाम सुरेश जैन है, उम्र अट्ठावन, चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ मैं, सांताक्रूज में रहता हूँ। मैं करीबन चार साल पहले पूज्य परमालय जी को मिला और उनसे काफ़ी प्रभावित हुआ। एक वैज्ञानिक, एक टीचर, एक मास्टर, एक प्रेमी, सभी एक ही साथ में आगे जहाँ पे, और हर कदम पे कहाँ से शुरू करना है, कैसे उठना है, कैसे सोना है, कैसे चप्पल ठीक रखना है, कैसे प्रणाम करना है, कैसे भोजन करना है, क्या खाना है, किस वक्त खाना है, कैसे ध्यान करना है, कैसे मन को समझना है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, पूरा जीवन रूपांतरित हो रहा है मेरा। पहले मेरा वजन कम हुआ, उसके बाद मन में शांति, बिजनेस में सक्सेस, हर तरह से प्रकाश ही प्रकाश।
और फिर हमने सोचा कि क्यों ना इसको फैलाया जाए। तो इस बार बम्बई में दो कैंप लगाए, एक बोरीवली में सत्रह से बाईस दिसंबर चला, वहाँ पे करीबन ढाई हज़ार मित्र आए, और ये सांताक्रूज में जहाँ पे करीबन पंद्रह सौ मित्र आज चौथे दिन भी आए हैं और लगभग सभी को फ़ायदा हो रहा है। बोरीवली में तो ये गार्डन में अभी भी लोग शुरू करें, कम रोज़ के दो सौ मित्र आते हैं और पंद्रह दिन में किसी का दो किलो वजन हो गया, किसी का कुछ हो गया, इतना, क्योंकि प्रयोग तुरंत असर दे रहे हैं।
यहाँ का जो स्लोगन है प्रवचन नहीं दृष्टिकोण, परम पूज्य जी महाराज जी का जो एक संदेश है, ये अमूमन देखा जाता है लोग प्रवचन करते हैं और एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से निकाल देते हैं, लेकिन यहाँ पर जो एक जीवन जीने का एक नया दृष्टिकोण लोगों को मिल रहा है उसके बारे में बताना चाहेंगे।
प्रवचन नहीं प्रयोग शुरू हो गए। अब प्रयोग को जैसे मैं आपको बोलूँ प्रणाम, या मैं आपको बोलूँ कि चलो मैं आपसे गले मिलता हूँ,
जी thank you, thank you.
अब अब इस अनुभव को आप बता सकते हैं शब्दों में?
एक अनुभूति हुई, आलिंगन
हाँ, तो भाव जो होते हैं उसमें शब्द नहीं होते हैं, और भाव जो है शब्दों से तीस हज़ार गुना ज़्यादा स्पीड से काम करते हैं। हम वो भाषा भूल गए। तो पर परमालय जी की भाषा है, प्रवचन नहीं, वो प्रयोग के द्वारा हमारे अंदर चेंज होता है। हमारा अदृश्य है, अननोन है, वो अननोन को कैसे चेंज करना, वो एक टाइम में आपको चार कदम ही दिखेंगे, भोजन तो भोजन, उसके आगे का नहीं दिखेगा। लेकिन जैसे ही आप चार कदम चलोगे, जैसे ही आपकी यहाँ की प्रॉपर्टी कम होगी, आगे आपको मालूम पड़ेगा मन हल्का,
यानी अपनी सोच दूरदृष्टि रखना पड़ेगा। जी,
दूरदृष्टि अपने आप हो जाएगी। बस सिर्फ चार कदम चलना है,
चार कदम चलने के बाद अपने आप हो जाएगा।
अपने आप।
आपका नाम भाई साहब?
मेरा नाम सज्जन कवाड़ है। मैं भी परमालय जी से तीन चार साल से जुड़ा हुआ हूँ और मैंने भी वहाँ सिजवानी में नवरात्रि की है और यहाँ परमालय जी की जो गंगा बहरी है उसके अंदर डुबकी लगा रहे हैं और अपने आप को विकसित कर रहे हैं। देखिए, जितने भी ह्यूमन है या मानव है वो सब कुछ जानते हैं। यूट्यूब में ज्ञान भरा है या और भी जगहों पे बहुत सारे मंत्री या जो भी प्रवचन ऋषि मृषि सब दे रहे हैं, सब जगह ज्ञान है। लेकिन उस ज्ञान को सीक्वेंस में अगर कोई समझा सकता है, सीक्वेंस में अगर कोई पालन करवा सकता है या सीक्वेंस को समझ के अपनी खुद की समझ आचरण में ला सकता है तुरंत, क्योंकि वाणी से इंसान की कोई जागृति नहीं होती है, प्रयोग से इंसान की जागृति होती है और उस जागृति से ही इंसान अपने आप में प्रज्वलित होता है, अपनी ज्योति जलती है। और यही पांच तत्वों की ज्योति से अपनी खुद की पहचान कराने में परमालय जी सक्षम है और उन्होंने पहचान करानी शुरू कर दी है और इंसान जलता रह रहा है और अपने आप को प्रज्वलित कर रहा है। इसी आशा के साथ कि दुनिया में लोग यहाँ आए और इसको प्रज्वलित करें, यही हमारी भावना है। धन्यवाद।
हमारे साथ एक महिला जुड़ रही है, आपका नाम जान
हम मृदुला है और शिविर तो बहुत ही सुंदर है। अभी तक सिर्फ शरीर को समझा था, शरीर ही हम हैं ऐसा मानते थे, पर अब ये समझ में आ रहा है कि हम शरीर नहीं है, शरीर के अंदर कुछ है शक्ति जो इस शरीर को भी छोड़ के कहीं और यात्रा कर जाती है। तो इस यात्रा को कैसे समझें और कैसे सुंदर बना सकें, इस बारे में बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। और मैं पहले भी ये कैंप कर चुकी हूँ, तो मैं कह सकती हूँ कि आप में इस शरीर के लेवल पे समझने की क्षमता तो होगी, पर अगर मन को समझना है, चेतना की शक्ति को समझना है, तो ये कैंप बहुत ही सुंदर है।
जी, पूज्य परम आलय जी महाराज के आपने भी शिविर अटेंड किया, आपका नाम जानना चाहेंगे। शिविर से आपको क्या लाभ मिला, क्या नव नवचेतना, क्या नई ऊर्जा आपको मिली है?
मेरा नाम मेरा नाम कांता जैन है। अ, मैं परमालय जी से पाँच साल पहले मिली थी।
और लगातार पाँच साल से मेरे हस्बैंड तो जाते ही हैं, बट मैं भी दो तीन बार सेजवानी जाकर आई हूँ। बहुत अच्छी साधना करवाते हैं और मन चेतना जो सबके ऊपर काम करवाते हैं और मन को कैसे बैलेंस करना है। और अभी मुंबई कैंप हुआ है, लास्ट दो महीने से सभी परम मित्र यहाँ आए हुए हैं, पूरी मुंबई को जगाने की काफ़ी कोशिश कर रहे हैं।
जी, शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
प्रवचन नहीं, प्रयोग है, नया दृष्टि दृष्टिकोण और जीवन देना जिनका सार है। परम पूज्य आलय जी महाराज जी हमारे साथ रूबरू हैं, जिनके जीवन का एक ही सार है, वसुधैव कुटुंबकम की तर्ज पे काम करना, सारे सर्वधर्म संभाव की तर्ज पे लोगों को एक जागृत करना, नवचेतना देना, जीवन के सार को समझाना। मुंबई के सांताक्रूज के सन सिटी ग्राउंड में जो गुरु जी का अविस्मरणीय शिविर चल रहा है, ज्ञानशाला चल रही है, शरीर को कैसे स्वस्थ रखें, कहा जाता है स्वस्थ शरीर में स्वर्ण मस्तिष्क का निवास होता है। परम पूज्य आलय जी महाराज साहब, सबसे पहले आपका मुंबई में स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद सब आप सभी को प्रणाम साहब मुंबई वासियों को।
सादर प्रणाम, सादर प्रणाम गुरुदेव श्री जी। आप जानना चाहेंगे जो इस शिविर है, जो आपका तीन सूत्रधार है, राइट फूड, स्लीप, एक्सरसाइज, इसके बारे में गुरुदेव श्री जी बताना चाहेंगे।
राइट भोजन खाली पेट का ही नहीं साहब, अंदर मन का भी भोजन चाहिए राइट। तो राइट भोजन का जो डिज़ाइन किया हमने पूरा, वो शरीर के साथ साथ मन का भी पूरे भोजन का डिज़ाइन किया हुआ है इसके अंदर। दोनों के जब भोजन फुलफिलमेंट होते हैं तो तीसरी चीज़ ऊर्जा जो पहुंचती है वो हमारे जीवन को थोड़ा प्रकाशित करती है, हमारे जीवन में समझ थोड़ी बढ़ती है, हमारा विजन थोड़ा ब्रॉड होता है साहब, उसके हिसाब से भोजन तैयार किया गया है। रही स्लीप की सही सोना, तो उसका भी उपयोग किया जाता है हमारे जीवन को शक्तिशाली बनाने के लिए साहब। शरीर जाता है नींद में, मन जाता है विश्राम में, और चेतना सिर्फ योग निंद्रा में ही पहुंचती है साहब। और राइट गति की जो बात हुई है, व्यायाम की जो बात करते हैं, उसमें से हम जो भोजन करते हैं उसमें से ऊर्जा को निकालना है और मन के द्वारा ठहराना है और उस ऊर्जा को जीवन में प्रकाशित करना, उस ऊर्जा से हमारे जीवन को प्रकाशित करना।
परम पूज्य परम पूज्य आला, आला जी महाराज जी हमसे जानना चाहेंगे कि जो आपका एक शिविर यहाँ पे चल रहा है, ज्ञान की ध्यान की जो गंगा बह रही है, इसका आपका उद्देश्य क्या होता है? इस तरह का जो आप देश में तमाम जगहों पर करते हैं, इसका प्रमुख उद्देश्य क्या होता है?
नहीं, इसका कोई प्रमुख उद्देश्य नहीं, मैं जिसका हिस्सा हूँ, प्रकृति का हिस्सा हूँ, नदियाँ बह रही है, पृथ्वी अन्न दे रही है, फल दे रही है, तो उसका उद्देश्य क्या है? हम उसका हिस्सा हैं। उद्देश्य से तो कमर्शियल बात हो जाती है, निरुद्देश्य चलता है सब, बहता है सब, नदी बह रही है, जल जिसको पीना वो पिएगा। तो हमको जब हिस्सा बनना है इस प्रकृति का, तो फिर
यानी आप, आपने जो यहाँ पे ज्ञान की शिविर की गंगा बहा रहे हैं, इसके हिस्से में जो गोता लगा रहे हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
उनके लिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि भैया हम एक कुंड के रूप में पैदा हुए हैं और नदी बनना है और सागर तक पहुँचना है सभी को साहब। अपने विजन को बड़ा करना है, हम छोटा सा विजन लेके आते हैं, कॉन्शियस लेके आते हैं, उस कॉन्शियस को प्रकाशित करना, बड़ा करना है और बड़े प्रकाश के साथ अपने को एक करना है।
गुरुदेव जी, आपका मुंबई में दो शिविर हुआ, उस शिविर की यादें कुछ साझा करना चाहेंगे? शिविर से लोगों में जो जागृति है, भारी संख्या में लोग आ रहे हैं, कैसा लग रहा है?
देखो, जहाँ भी पानी होगा वहाँ प्यास से पहुँचेंगे साहब। वहाँ अच्छा लगा और बुरा लगने का मतलब ही नहीं, नदी को कोई अच्छा और बुरा नहीं लगता साहब। वो प्यास बुझती है तो वैसे प्रफुल्लित होती है। जब बेटा तृप्त होता है माँ के भोजन से तो बेटे को, माँ को वैसे ही बहुत आनंद आता है साहब। तो उसमें अच्छा और बुरा नहीं, बहुत अच्छा है वो तो प्रफुल्लिता है सब, आनंद है वो तो।
गुरुदेव जी, आपसे चलते चलते आखिरी सवाल कि अब मुंबई के शिविर के बाद या जो यहाँ पे मायानगरी मुंबई के लोग आपके ज्ञान में गोता लगा रहे हैं, स्वास्थ्य का लाभ ले रहे हैं, जीवन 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 जीने का सार सीख रहे हैं, अगला शिविर आपका कहाँ पे होगा?
अगला शिविर जस्ट इससे गहरा वाला हमारे जहाँ हमने डेवलप की जगह को, जहाँ मैं आसानी से और कोई गहरे प्रयोग करवा सकता हूँ, वो है धार जिले में ग्राम सेजवानी के अंदर। वहाँ पहले चार दिन के लिए अमावस्या के साथ कैसा गहरा जाए आदमी, फिर नौ दिनों में नवरात्रि में कैसा गहरा जाए आदमी, फिर पूर्णिमा के दिन चार दिनों में कैसा गहरा जाए आदमी। अगले शिविर वहाँ चलेंगे, वो जो रेसिडेंशियल है वहाँ रह के ही उसको गहरा जाना है उससे। और फिर जब ऐसे जो छोटे शिविर होते हैं जहाँ दो घंटे सुबह आना है, वो अगला शिविर कोलकाता में होगा। इसके बाद कोलकाता के बाद मंदसौर में एमपी में ही है, और उसके बाद खरगोन में जो भी वो भी एमपी में ही है, उसके बाद उदयपुर वो राजस्थान में, सलंग कैंप चलते रहेंगे सब इससे पूरे। अहमदाबाद में भी है, सूरत में भी है, बेंगलोर में भी जहाँ है, सभी दूर चलेंगे सब कैंप।
जी, सादर प्रणाम। परम पूज्य आलय जी महाराज जी का जीवन का जो सार है, लोगों को दृष्टिकोण देना, एक दिशा देना, स्वस्थ शरीर देना, लोगों को मन की चेक, चेक चेतना जागृत करना, तो आने वाले समय में मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी ऐसा भव्य और ऐतिहासिक शिविर से लोगों को जीवन जीने का सार मिलेगा। और ऐसे लोग अगर अपने शिविर में अट, उपस्थिति दर्ज कराते हैं तो निश्चित तौर पे उनका जीवन धन धन होगा। कैमरा पर्सन विनोद जायसवाल के साथ रितेश पाठक, Khabar India, मुंबई।